गुड मॉर्निंग बच्चो आज हम नंबर सेवन बनाना सीखेंगे भोला को अपने बगीचे के लिए एक स्पेड की जरुवत थी उसने आसपास रखे स्पेड की तरफ देखा यहाँ पर कितने स्पेड हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 हाँ, यहाँ पर 7 स्पेड हैं हम 7 कैसे लिखेंगे? आपको sleeping line याद है? और वो आगे की और जुकी हुई slanting line? 7 लिखने के लिए हम इन दोनों का इस्तमाल करेंगे सबसे पहले sleeping line और फिर आगे की और जुकी हुई slanting line और देखिए हमारा number 7 तयार है हम इसे अपनी notebook में कैसे लिखेंगे? चलिए पहले dots बनाते हैं और उनकी मदद से 7 बनाते हैं सबसे पहले हम एक sleeping line बनाएंगे फिर आगे की और जुकी हुई एक standing line कितना आसान है ना? भोला ने बगीचे में काम करने के लिए स्पेट को उपर उठाया तो देखे ये बिलकुल 7 की तरह दिख रहा है है ना? चलिए एक बार फिर 7 बनाते हैं अब यहां पर कितनी birthday hats है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 हाँ 7 hats हैं तो चलिए हम यहां 7 लिखते हैं कैसे? एक sleeping line और एक आगे की और जुकी हुई slanting line तो बन गया number 7 तो देखे अब हमने स्पेट की तरह दिखने वाला number 7 बनाना भी सीख लिया है तो अब के लिए बस इतना ही बाई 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 बच्चो